नमस्कार रश्णामेरुत्रा.com में आपका स्वागत हैं आज हम पिंडी छोले बनाएंगे पिंडी छोले पंजाब की फेमस डिश है हम देखेंगे पिंडी छोले बनाने के लिए हमें क्या क्या चीजे चाहिए देड़ कप छोला, चार तेज पत्ता, चार लॉंग, दो बड़ी लाइची, आठ दस दानकाली मिर्च, दो चम्मश नमक, एक लीटर पानी, एक चोथाई चम्मश हेंग, आधा चम्मश जीरा, चार चम्मश धन्या पाउडर, एक चम्मश लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मश बुना जीरा पाउडर, एक चम्मश गरम मसाला पाउडर, दो चम्मश आमचूर पाउडर, एक चोथाई चम्मश दालचीनी पाउडर, एक चोथाई चम्मश से कम जावित्री पाउडर, एक चम्मश काला नमक, डेड़ इंच अद्रक का टुकडा ग्रेट करा हुआ, दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च आधा कप बारीक कटा हुआ हरा धनिया एक चम्मच कसूरी मिथी गार्निश के लिए बारीक कटा हुआ टमाटर छोला बनाने के लिए ओल आईए पिंडी छोला बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले छोले में तेज पत्ता, बड़ी लाइची, लॉंग, कालिमेट्स डालकर छोले को 7-8 घंटे के लिए भिगो देंगे उसी पानी के साथ नमक डालकर छोले को गॉयल करने रग देंगे कूकर में फुल प्रेशर आने के बाद गैस सिंग कर देंगे और 40-45 मिनट के लिए सिंग गैस पर छोला बॉयल करेंगे आईए गैस ओन करते हैं और पिंडी छोला बनाना शुरू करते हैं दो चम्मच ऑई डाल देते हैं ऑई गरम हो जाने के बाद इसमें मसाले एल्ट करेंगे ऑईल गरम हो गया है मसाले डालने शुरू करते हैं कीन जीरा जीरा क्रेकल हो रहा है अद्रक हरी मिर्च हरी मिर्च आप अपने स्वाथ के अनुसास कम्या जादा कर सकते हैं धनिया पाउडर अब मिस में सारे छोले मिक्स कर देंगे छोले अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे दो-तीन मिनट चलाने के बार फिर थोड़े मसाले एड़ करेंगे दो-तीन मिनट हो गई है अब हम अपने दूसरे मसाले एड़ कर देते हैं लाल मिर्च पाउडर लाल मिर्च आप अपने स्वाथ के अनुसार कम्या जादा कर सकते हैं बुना जीरा पाउडर गरम मसाला पाउडर अमचूर पाउडर मसाले चला लेते हैं अच्छी तरीके से डाल चीनी पाउडर जावित्री सारी मसाले को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं काला नमक कसूरी मेती इस तरीके से हाथ से थोड़ी सी क्रश करके तब डालेंगे और सारी मसाले को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं हरा धनिया आधी हरी धनिया हम अंदर मिक्स कर देंगे आधी उपर से गार्णिश करने के लिए रखेंगे छोलों को अच्छी तरीके से चलाते हुए मिक्स करेंगे पिंडी छोले बनकर तयार हो गए हैं अब हम इसको सर्विंग बाउल में निकाल लेते हैं छोले हमने सर्विंग बाउल में निकाल लिए हैं अब इसको हरी धनिया से गार्णिश कर देते हैं छोले गार्णिश हो गए हैं आप छोले को इस तरीके से बाउल में लेके थोड़े से प्याज और टमाटर से भी गार्णिश करके सर्व कर सकते हैं थोड़ी सी धनिया पुदीना की चटनी आप इस तरीके से डाल के इसको सर्व कर सकते हैं पिंडी छोले बनकर तयार हो गए हैं यह बहुत अच्छे लगते हैं आप इसे बनाईए खाईए और अपने अनवव रश्णामेरुत्रा.com पर शेयर करिए एक बार फिर मिलेंगे नई रेस्पी के साथ रश्णामेरुत्रा.com पर आप हमारे चैनल को सब्स्क्राइब झाल